इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि आपके जब दीवारों में करंट आना या नल वगैरह के अंदर करंट आना या किसी के घर में करंट आना, यानी कि मान लीजिए सेपरेट एक ही कमरा है, बहुत सारे कमरे हैं लेकिन एक ही कमरे में करंट आना, ये कौन सी सिचुएशन होती है, इस चीज़ के बारे में फुल नॉलेज आप लोगों को मिलने वाली है। हो सकता है आपके घर में भी ये चीज़ की सिचुएशन हो सकी तो इसको भी आप ठीक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। इससे पहले हमारे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा Instagram ID का, वहाँ जाकर के हमें फॉलो भी कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर लीजिए इस चैनल को और लाइक अभी कर दीजिए हमारी इस वीडियो को। पूरी जानकारी लेने के लिए आपको पूरी वीडियो वॉच करनी पड़ेगी यहाँ से यहाँ तक। ओके, चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सभी को पता है कि दीवार में और नल वगैरह के अंदर करंट आना, ये सिचुएशन काफ़ी जगह पर काफ़ी घरों के अंदर मिल सकती है। जैसे कि इसका सबसे पहला कारण क्या होना चाहिए मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको टेस्ट करना है, टेस्टर की मदद से आपको दीवार वगैरह में कहीं पे भी टेस्ट नहीं करना है। आपके जो घर के अंदर सॉकेट या स्विच सॉकेट वगैरह कहाँ पर कुछ कुछ भी लगा हुआ है तो वहाँ पर आपको टेस्टिंग करना है। टेस्टिंग करने के बाद आपको स्विच से ऑन ऑफ करके देखना है। आपके टेस्टर लगाने के बाद स्विच से अगर आप ऑन ऑफ करते हैं और टेस्टर ग्लो करता है, परमानेंटली ग्लो करता है, चाहे आप स्विच ऑफ करते हैं तब भी अगर टेस्टर ग्लो कर रहा है तो आपको ये पता करना है कि आपकी लाइन उल्टी हो गई है। मतलब आपको उसी चीज़ से पता चल जाएगा। मान लीजिए आपका टेस्टर ग्लो रह रहा है परमानेंटली, स्विच ऑफ नहीं हो रहा है, तो आपकी लाइट जो है वो उल्टी है। अगर मान लीजिए उस स्विच बोर्ड में ही होगी प्रॉब्लम तो आप दूसरे स्विच बोर्ड में जाइए। दूसरे स्विच बोर्ड में जाएंगे तो वहाँ पर भी टेस्ट करेंगे। वहाँ पर टेस्ट करने के बाद आप देखेंगे तो वहाँ पर भी ऐसी सिचुएशन अगर आती है तो इसका क्या करना चाहिए और आपकी दीवारों में करंट आ रहा है तो आप सबसे पहले तो आप घर के बाहर जो मेन लाइन लगाई गई है वहाँ पर उस सीधी लाइन, उल्टी लाइन को सीधा कर दे। जैसे कि न्यूट्रल की जगह फेज, फेज की जगह न्यूट्रल है तो उसको सीधा कर दे, फेज़ की जगह फेज़ चला दे, न्यूट्रल की जगह न्यूट्रल चला दे, ठीक है। फिर आके अपनी दीवार को टेस्टर से चेक कीजिए, अगर करंट आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा है तो हो सकता है सही हो गया। लेकिन गाइस लेकिन गाइस सही बिल्कुल भी नहीं हुआ। अगर वो उल्टे से करंट आ रहा है तो कुछ ना कुछ ना प्रॉब्लम है। जी हाँ दोस्तों, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम उल्टे से भी है, क्योंकि उल्टे में भी करंट नहीं आना चाहिए दीवारों में, ठीक है। तो मैं आगे आप लोगों को बताने वाला हूँ इस चीज़ का कारण। तो आपने लाइनें सीधी कर दी और आपने टेस्टर को स्विच बोर्ड में लगाया और चेक किया तो टेस्टर स्विच से ब्लिंक कर रहा है और स्विच ऑफ करते ही वो ब्लिंकिंग बंद हो रही है। इसका मतलब आपकी पूरी हाउस की जो लाइनें हैं वो सीधी हो गई। अब इसके बाद भी हमारे नल दीवारों में करंट आ रहा है, इसका कारण क्या हो सकता है? तो अब क्या करना है, आपको एक एक स्विच को ऑफ करना है। एक बंदे को कह देना है कि आप दीवार पे टेस्टर लगा के खड़े हो जाइए, दूसरे बंदे को कहना है उसी रूम में जिसमें करंट आ रहा है, ठीक है, और आपको क्या करना है, एक एक स्विच को ऑफ करवाना है कि भाई एक स्विच ऑफ करो, हाँ भाई, फिर पता चल जाएगा आपको ये लाइट जल रही है, अभी तो बंद नहीं हुई। फिर वो स्विच को बंद करो। इस तरह से स्विचेस को बंद करते जाइए। फिर भी अगर वो बंद नहीं होती, दूसरे रूम में जाइए, लेकिन आपको उसी रूम में रहना है, टेस्टर पकड़ के दूसरे रूम में जाइए। मतलब जितने भी कमरे के या जितनी भी जगह पर स्विचेस है उन सभी को बंद कर दें। जी हाँ दोस्तों, बंद कर दें उन सभी लाइनों को, ठीक है। अगर स्विचेस बंद करने के बाद एक स्विच के अंदर मान लीजिए मान लीजिए मेरा एक फ़ैन है, उस फ़ैन का स्विच मैं जैसे ही बंद करता हूँ, टेस्टर क्या है ग्लो करना बंद हो जाता है। तो वापस से ऑन करते हैं, टेस्टर वापस चालू होता है, ऑफ करते हैं, वापस वो टेस्टर भी ऑफ हो जाता है, फ़ैन भी ऑफ हो जाता है। तो यहाँ पर इस जगह पर पकड़ में आ जाता है कि हमारा जो फ़ैन है उसी के अंदर ही दिक्कत होनी चाहिए। तो आप अगर जैसे ही फ़ैन के ऊपर चेक करेंगे तो लाइक जैसे फ़ैन के अंदर ही मिस्टेक थी। अब ये मैं कंफर्म क्यों कह सकता हूँ, क्योंकि मैंने एक जगह पर मैं गया और जहाँ पर वो फ़ैन लगा था उसी दीवार के अंदर करंट आ रहा था। जी हाँ दोस्तों, पहले मैं वहाँ पर उल्टी लाइन को सीधा किया, फिर भी वह सिचुएशन नहीं सही हुई। फिर मैंने एक एक स्विच को ऑफ करवाया, यानी कि टेस्टर दीवार पर लगा करके एक एक स्विच को ऑफ करवाया। तो ऑफ करने के बाद जो वो फ़ैन है वो भी बंद हो गया और टेस्टर भी ग्लो करना बंद हो गया। तो उसके अंदर क्या होता है, मान लीजिए आपका ओल्ड फ़ैन है, यानी कि पंखा जो है ओल्ड हो गया है, पुराना हो गया है, तो उसका जो ऊपर का एक रबर का कैप होता है, जी हाँ दोस्तों, ऊपर का एक रबर कैप होता है, पहले उसकी वायरिंग चेक कर लीजिए, कहीं वायरिंग फ़ैन के ऊपर टच तो नहीं है, ठीक है। फिर आप उसका जो रबर का कैप होता है उसको चेक कीजिए, क्योंकि वो चलता चलता ख़त्म हो जाता है, गल जाता है और वो सीधा फ़ैन बॉक्स, जो हमारा फ़ैन बॉक्स होता है उसके टच हो जाता है। फिर वो करंट जो है सीधा हमारे फ़ैन बॉक्स के अंदर जा करके हमारी दीवारों में, नल वगैरह के अंदर करंट फ्लो हो जाता है। तो ज़्यादातर जो मुझे केस मिले हैं जहाँ पर मैं गया हूँ टेस्टिंग करने के लिए, वहाँ पर जो ज़्यादातर केस मिले हैं वो मुझे फ़ैन के थ्रू ही मिले हैं, यानी कि फ़ैन से अटैचमेंट ही मिले हैं। सेकंड नंबर पे वायरिंग कहीं पे फॉल्ट या अटैच अटैच हो जाता है फ़ैन बॉक्स या लाइट बॉक्स के अंदर, तब ये सिचुएशन आती है। और बाकी लगभग कहीं पे भी इस तरह की सिचुएशन नहीं आती है करंट वाली, सिर्फ और सिर्फ इसी तरह से सिचुएशन आती है। दूसरी बात, अगर दूसरों के घरों में, मतलब दूसरों के घरों में अर्थिंग फॉल्ट है और हमारे घर में करंट आ रहा है, तो यही सिचुएशन होती है। दूसरों के घरों में भी यही फॉल्ट होना चाहिए। मान लीजिए वायरिंग या तो सरियों के टच हो गई, या फिर फ़ैन बॉक्स के अंदर ये फ़ैन जो है ख़राब होकर के उसके मतलब लाइन जो है पास कर गया। इससे आपके मीटर का जो बिल है वो भी ज़्यादा आता है।
दूसरी बात, आपके ये जो फ़ैन है ये आप फ़ौरनली चेंज करवा लें, ये सबसे ज़्यादा बेटर होगा। अगर आप फ़ौरनली चेंज करवाते हैं तो आपकी ये जो सिचुएशन है ये सही हो जाती है। तो उम्मीद है आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई और यही चीज़ थी जिसकी वजह से दीवारों में करंट आना या कुछ प्रॉब्लम होना। ठीक है, चलिए दोस्तों अगली वीडियो में मिलते हैं। Bye bye.